हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में बात करेंगे the hundred men's का जो ट्वेंटी सिक्स मैच होने वाला है Oval Invincible versus London Spirit के बीच, इसके Dream 11 टीम के बारे में। सो फ्रेंड, इस वीडियो में Dream 11 टीम तो देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन उससे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, ये मैच होने वाला है केनिंगटन ओवल में और यहाँ का अगर पिच का बात किया जाए तो यहाँ पे अब तक टोटल तीन मैच खेले गए हैं। इसी टूर्नामेंट का मैं बात कर रहा हूँ। अब तक टोटल तीन मैच खेले गए हैं, जिसमें से एक मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है और दो मैच बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। यानी कि देखिए, जो टीम यहाँ पे टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करती है, ज़्यादातर मैचेस वही टीम यहाँ पे विन करती है। वही बात करते हैं एवरेज स्कोर के बारे में, तो एवरेज स्कोर यहाँ पे 139 है और जिस पिच पे भी एवरेज स्कोर 140 से कम होता है उस पिच को बॉलिंग फ्रेंडली पिच बोला जाता है। सो बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, यानी कि यहाँ पे बैटिंग करना थोड़ा सा टफ होगा, रन बनाना थोड़ा मुश्किल होगा। वही बात करते हैं बॉलिंग में, तो बॉलिंग में विकेट निकालना बहुत ही आसान होगा। और विकेट यहाँ पे किसको ज़्यादा मिलता है, तो देखिए यहाँ पे मोस्टली फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है स्पिन बॉलर के मुकाबले। इस पिच पे जो लास्ट मैच खेला गया था उस मैच में भी यही चीज़ देखने को मिला था। जो लास्ट मैच खेला गया था वो खेला गया था इसी टूर्नामेंट का twenty second match Oval Invincible versus Southern Brave के बीच। उस मैच में टोटल बारह विकेट गिरे थे, जिसमें से नौ विकेट फास्ट बॉलर ने लिए थे और तीन विकेट स्पिनर को मिला था। ये आंकड़े देखकर भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस पिच पे स्पिन बॉलर के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है। सो ओवर अगर, अगर ओवरऑल बोला जाए तो बॉलिंग फ्रेंडली पिच रहेगा और मोस्टली फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलने वाला है। सो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 टीम तैयार किया हुआ है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज से विकेट कीपर के बारे में। तो विकेट कीपर में यहाँ से जे कॉक्स को ले लीजिएगा। जे कॉक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अभी पिछले मैच में भी 46 रनों की बहुत अच्छी पारी खेल कर आ रहे हैं, नंबर तीन पे बैटिंग करते हैं। सो जे कॉक्स को ले लीजिएगा। ए रॉसिंगटन को छोड़ दीजिएगा, नहीं खेलेंगे। डी फेरेरा फिलहाल बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे, इनको भी छोड़ दीजिएगा, लगातार फ्लॉप हो रहे पिछले तीन मैच से। पिछले मैच में डी फेरेरा सिर्फ आठ रन बनाकर आउट हुए थे, उससे पहले वाले मैच में एक रन, उससे पहले वाले मैच में दो रन, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। सो डी फेरेरा को छोड़ दीजिएगा। स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में डी फेरेरा अच्छे खासे फॉर्म में दिखे थे, लेकिन पिछले तीन मैच से लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, बिल्कुल भी फॉर्म में दिख नहीं रहे। सो डी फेरेरा को छोड़ दीजिएगा। एम पेपर का बात किया जाए तो एम पेपर उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है, इनको भी छोड़ दीजिए। इनका भी अगर फॉर्म देखा है तो बहुत ही बेकार रहा है। पिछले मैच में सिर्फ नौ रन बनाकर आउट हो गए, उससे पहले दो रन, बीस रन, तीन रन। ये पिछले कुछ मैचेस में एम पेपर का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे, एम पेपर को आप लोग छोड़ दीजिएगा। और सैम बिलिंग से देखिए बहुत ही ज़्यादा भरोसा था, लेकिन फिलहाल सैम बिलिंग के बल्ले से भी रन निकल नहीं रहा है। आप परफॉर्मेंस भी देख सकते हो, पिछले मैच में पाँच रन पे आउट हुए थे, उससे पहले चौबीस रन, सत्रह रन, दो रन।
ये पिछले चार मैच में परफॉर्मेंस, एक भी कोई बड़ी पारी हमें इनके बल्ले से देखने को मिल नहीं रहा है। सो सैम बिलिंग को भी छोड़ दीजिएगा, सैम बिलिंग उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। बात करते हैं यहाँ से बैटिंग में, तो बैटिंग में यहाँ से के जेनिंग्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। जेनिंग्स बहुत अच्छे प्लेयर है। पिछले मैच में के जेनिंग्स हमारे टीम का तुरुप का इक्का थे। आ, के जेनिंग्स को हमने अपनी टीम में रखा था, बहुत कम लोगों ने के जेनिंग्स को अपनी टीम में रखा था। जब हमने के जेनिंग्स को अपनी टीम में रखा था उस वक्त तक सिर्फ ग्यारह या बारह परसेंट लोगों ने ही के जेनिंग्स को अपनी टीम में रखा था, लेकिन हमने अपनी टीम में रखा था। और आप देख लीजिए पिछले मैच में के जेनिंग्स ने 61 रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली। और मैं आपको बता दूं वो वाला मैच हमारे लिए बहुत ही ज़बरदस्त मैच था। जो लोग भी हमारे टीम से खेले थे सभी लोग प्रॉफिट में रहे थे, क्योंकि हमारी टीम का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त रहा था। जितने भी प्लेयर हमने अपनी टीम में रखे थे लगभग ज़्यादातर प्लेयरों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। उन्हीं में से एक थे के जेनिंग्स, जिन्होंने 61 रनों की बहुत अच्छी पारी खेली थी। मेरे तो जितने भी ओपोनेंट थे किसी के पास भी के जेनिंग्स थे ही नहीं, क्योंकि के जेनिंग्स को बहुत कम लोगों ने अपनी टीम में रखा था। लेकिन मैंने इनका हाल के दिनों में बैटिंग देखा था, इसी वजह से हमने के जेनिंग्स को अपनी टीम में रखा था। और ये आप देख लीजिए वीडियो में, जैसा मैंने कहा था कि के जेनिंग्स बड़ी पारी खेलेंगे और इन्होंने खेला भी, और 61 रनों की इन्होंने बहुत अच्छी पारी खेली। सो के जेनिंग्स को रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे। एच वार्ड नहीं खेलेंगे, डी बेल भी नहीं खेलेंगे, टी लेमन बाई बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे। आप इनका परफॉर्मेंस भी देख सकते हो, पिछले मैच में सिर्फ सात रन बनाकर आउट हुए, उससे पहले बारह रन, उससे पहले छः रन, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे। सो टी लेमन बाई को छोड़ दीजिएगा। टी मुए नहीं खेलेंगे। और ओली पॉप को तो मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि क्यों इनको खिलाया जा रहा है, लगातार फ्लॉप हो रहे हैं फिर भी इनको लगातार मौका दिया जा रहा है। आप इनका परफॉर्मेंस भी देख सकते हो ओली पॉप का, पिछले मैच में तो खाता भी नहीं खोल पाए, जीरो पे आउट हो गया। उससे पहले वाले मैच में सिर्फ दस रन इन्होंने बनाया, उससे पहले चार रन, उससे पहले बारह रन, लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। देखिए ओली पॉप टेस्ट के बहुत अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन शॉर्ट फॉर्मेट हो गया जैसे टी ट्वेंटी हो गया, टी टेन हो गया, द हंड्रेड हो गया, ये सब फॉर्मेट के ये उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है। सो ओली पॉप को छोड़ दीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। मलान का बात किया है तो मलान भी लगातार पिछले दो मैच से फ्लॉप हो रहे हैं, इनके बल्ले से रन निकल नहीं रहा। पिछले मैच में भी सिर्फ चौदह ही रन बनाकर आउट हो गए और उससे पहले वाले मैच में सिर्फ सात रन। और ये मैच जहाँ पे होने वाला है वहाँ पे बॉलिंग फ्रेंडली पिच रहेगा, सो रन बनाना और भी ज़्यादा इस मैच में मुश्किल होगा। सो मलान को छोड़ दीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। सिमरन हेटमायर मुझे भरोसेमंद प्लेयर लगते नहीं है, एक मैच में चलते हैं तो उसके अगले तीन चार मैच में फ्लॉप होते हैं, भरोसा नहीं किया जा सकता है। सो हेटमायर को भी छोड़ दीजिएगा। और डी लॉरेंस का तो मतलब पता नहीं इनको क्या हो गया, स्टार्टिंग के मैचेस में डी लॉरेंस अच्छे खासे फॉर्म में दिख रहे थे, रन भी बना रहे थे, विकेट भी ले रहे थे, लेकिन पिछले तीन चार मैच से लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। पिछले मैच में ना ही कोई रन बना पाए, जीरो पे आउट हुए, और ना ही बॉलिंग में कोई विकेट ले पाए।
उससे पहले वाले मैच में सिर्फ चार रन पे आउट हुए थे, उससे पहले वाले मैच में फ्लॉप रहे थे और कोई विकेट भी ले नहीं पाए थे। मतलब डी लॉरेंस को भी छोड़ दीजिए, ये भी बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे, ना बैटिंग में कुछ खास कर पा रहे हैं और ना ही बॉलिंग में इनको कोई विकेट मिल रहा है। सो डी लॉरेंस को छोड़ दीजिएगा। आइए बात करते हैं ऑलराउंडर के बारे में। तो ऑलराउंडर में रसेल को ले लीजिएगा। भले ही रसेल का बल्ला पिछले कुछ मैचेस से हल्ला नहीं कर रहा है, लेकिन आपको ही पता है रसेल खतरनाक प्लेयर है, इनको छोड़ना मतलब अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने का बराबर है, क्योंकि ये किसी भी मैच में चल सकते हैं, चाहे बैटिंग हो या बॉलिंग हो, दोनों में चल सकते हैं। मुझे लग रहा है पता नहीं क्योंकि इस मैच में ये बॉलिंग में चलने वाले, क्योंकि बॉलिंग फ्रेंडली पिच पे ये मैच हो रहा है और आपको पता है रसेल बॉलिंग भी अच्छा ही कर लेते हैं। सो मुझे लग रहा है बॉलिंग में इस मैच में रसेल चलेंगे, सो रसेल को ले लीजिएगा। और सैम करन का तो मतलब जितना भी गुणगान किया जाए वो कम ही होगा। पिछले मैच में सैम करन हमारे टीम के कैप्टन थे और सैम करन ने 35 रन बनाने के साथ साथ दो विकेट निकाला। उससे पहले वाले मैच में भी सैम करन हमारे टीम के कैप्टन थे, वहाँ पे भी सैम करन ने 68 रन बनाने के साथ साथ दो विकेट निकाला। उससे पहले वाले मैच में भी सैम करन हमारे टीम के कैप्टन थे, वहाँ पे सैम करन ने पाँच विकेट निकाला था। मतलब लगातार सैम करन के वजह से हमारी टीम बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। पिछले मैच में भी जो लोग भी हमारी टीम से खेले थे सभी लोग प्रॉफिट में रहे और जितने भी प्लेयर हमने अपने टीम में रखे थे लगभग सबने ही बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया। उन्हीं में से एक थे सैम करन, जिन्होंने 35 रन बनाने के साथ साथ दो विकेट निकाला और ये हमारे टीम के कैप्टन थे जिन्होंने अच्छा खासा पॉइंट हमें दिया। सो सैम करन इस मैच में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। सैम करन को आप जरूर अपने टीम में रखिएगा। बैटिंग में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और प्लस बॉलिंग में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखें। डब्लू जैक को ले लीजिए, अच्छे खासे ऑलराउंडर हैं। पिछला मैच में भी विकेट इन्होंने लिया था, उससे पहले वाले मैच में भी इन्होंने 41 रन बनाने के साथ साथ एक विकेट भी निकाला था। सो डब्लू जैक इंपॉर्टेंट रहेंगे, डब्लू जैक को ले लीजिएगा। लियम डॉसन बहुत अच्छे प्लेयर हैं, बॉलिंग भी अच्छा करते हैं, बैटिंग भी बहुत अच्छा करते हैं, सो लियम डॉसन को भी ले लीजिएगा। टॉम करन फाइनली फॉर्म में आ चुके हैं। देखिए, मैंने कभी नहीं कहा है कि टॉम करन ख़राब प्लेयर है, मैं हमेशा ही कहता हूँ टॉम करन एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, बॉलिंग भी अच्छा करते हैं, बैटिंग भी अच्छा करते हैं। पिछले मैच में टॉम करन ने चार विकेट निकाल दिया और प्लस ये बैटिंग भी बहुत अच्छा कर लेते हैं। सो मैं तो बोलूँगा टॉम करन को ले लीजिएगा, टॉम करन इंपॉर्टेंट रहेंगे। रवि बोपारा नहीं खेलेंगे, जेम्स नीसम नहीं खेलेंगे, आर हिगिंस नहीं खेलेंगे और एम क्रिचले को लेकर कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि इनको ना बैटिंग का मौका मिल रहा है ना ही बॉलिंग का मौका मिल रहा। पिछले मैच में यही हुआ, बैटिंग में ज़्यादा मौका मिला ही नहीं और बॉलिंग में इनसे बॉलिंग करवाया ही नहीं गया। सो ऐसे प्लेयर को लेकर कोई फ़ायदा है नहीं, सो एम क्रिचले को छोड़ दीजिएगा। आइए अब बात करते हैं बॉलिंग के बारे में। तो बॉलिंग में एडम जैम्पा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। जैम्पा बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और जैम्पा का सबसे खास बात मुझे ये लगता है कि ये हर मैच में ही विकेट निकालते हैं, किसी भी मैच में विकेटलेस नहीं जाते, हर मैच में मतलब कुछ ना कुछ विकेट लेकर ज़रूर जाते हैं।
सो जैम्पा भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इन्हें भी आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। ऑली स्टोन को रख लीजिए, ये भी अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं, पिछले मैच में भी दो विकेट लेकर आ रहे हैं और फास्ट बॉलर को इस मैच में हेल्प मिलने वाला है। सो ऑली स्टोन इस मैच में भी अच्छा खासा बॉलिंग कर सकते हैं क्योंकि ये भी एक फास्ट बॉलर ही है। सो ऑली स्टोन को ले लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे। एन साउटर को छोड़ दीजिएगा, ये उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है और पिछले कुछ मैचेस से उतना अच्छा परफॉर्मेंस भी रहा नहीं है। पिछले चार मैच में सिर्फ दो विकेट इन्होंने लिया हुआ है। सो एन साउटर को छोड़ दीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। और डी ओरल मुझे लगता है इस मैच में ड्रॉप किए जा सकते हैं क्योंकि पिछले मैच में इनको नैथन इलिस के जगह पे मौका दिया गया था, लेकिन बुरी तरह से फ्लॉप हो गए और कुछ खास बॉलिंग रहा नहीं, विकेट भी नहीं मिला। सो इस मैच में इनके जगह पे नैथन इलिस को मौका दिया जाएगा। सो डी ओरल को छोड़ दीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। एस महमूद को भी छोड़ दीजिए, ये भी नहीं खेलेंगे। और एस जॉनसन तो लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, बिल्कुल भी इनको विकेट मिल नहीं रहा। पिछले तीन मैच में इन्होंने एक विकेट भी नहीं लिया हुआ है, लगातार zero wicket zero wicket zero wicket. So S Johnson को छोड़ दीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। नैथन इलिस को ले लीजिएगा, पिछले मैच में नैथन इलिस को रेस्ट दिया गया था, लेकिन इस मैच में डी ओरल के जगह पे आपको नैथन इलिस खेलते हुए दिखाई दे देंगे और फास्ट बॉलर को हेल्प जहां मिलता है वहां नैथन इलिस बहुत अच्छा बॉलिंग करते हैं। सो नैथन इलिस को ले लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जी एटकिंसन नहीं खेलेंगे, एम डी लैंगे नहीं खेलेंगे, एम वॉट नहीं खेलेंगे। Are Gleeson most important player है। पिछले वीडियो में भी मैंने बहुत क्लियरली बोला था कि आर ग्लीसन कम से कम दो विकेट आराम से लेंगे और आप देख लीजिए इन्होंने दो विकेट निकाला और पिछले मैच में हमने आर ग्लीसन को अपनी टीम में भी रखा था। पिछले मैच में क्या, पिछले दोनों ही मैच में हमने अपनी टीम में आर ग्लीसन को रखा था और दोनों ही मैच में इन्होंने दो दो विकेट निकाला और अभी हाल के दिनों में लगातार हर मैच में ही दो विकेट निकाल रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं। सो आर ग्लीसन इंपॉर्टेंट रहेंगे, ले लीजिएगा। एम टेलर को छोड़ दीजिएगा, एम टेलर नहीं खेलेंगे। आइए अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। इसके अलावा इस वीडियो में देखिए अभी जो मैं आपको Dream 11 टीम दे रहा हूँ, अगर बाई चांस टॉस के बाद इस टीम में अगर मुझे कुछ भी चेंजेस करने का ज़रूरत पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूँगा सबसे पहले मैं आप लोग को अपने टेलीग्राम पे बताऊँगा। सो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं हुए तो टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करके आप हमारे Telegram channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। हमारा Telegram channel बिल्कुल फ्री है, एक रुपया भी आपका नहीं लगेगा। सो टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन हो जाएगा। बाकी एक बार मैं आपको अपना Telegram channel दिखा भी देता हूँ ताकि आपको ज्वाइन होने में कोई प्रॉब्लम ना आए।
सो, ये आप देख लीजिए, ये हमारा टेलीग्राम चैनल, यहीं पे आपको ज्वाइन होना है। देखिए टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होने से आपको बहुत सारा फ़ायदा हो सकता है। पहला फ़ायदा तो आपको ये हो जाएगा, मैंने पहला फ़ायदा ऑलरेडी आपको बता दिया है। पहला ये होगा कि इस वीडियो में अभी जो मैं आपको Dream 11 टीम दे रहा हूँ उसमें कुछ भी चेंजेस करूँगा तो सबसे पहले टेलीग्राम पे बताऊँगा। दूसरा फ़ायदा आपको यहाँ पे ये होगा कि टॉस के बाद आपको पता ही है बहुत सारे अपडेट्स आते हैं, जैसे टॉस अपडेट हो गया, पिच रिपोर्ट हो गया, वेदर रिपोर्ट हो गया, प्लेइंग 11 अपडेट हो गया, टीम न्यूज़ हो गया, इंजरी से रिलेटेड अपडेट हो गया। मतलब टॉस के बाद जितने भी अपडेट्स आते हैं सारे अपडेट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे दे दिए जाते हैं। इसके अलावा मैच ख़त्म होने के बाद जो भी हमारी टीम की परफॉर्मेंस रहती है उसका स्क्रीनशॉट लेकर भी मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। साथ ही साथ जिस मैच का भी मैं वीडियो बनाता हूँ, वीडियो का लिंक भी मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा जब आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होंगे तो। I hope आप लोग टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन होंगे। बाकी फिर भी ज्वाइन होने में आपके माइंड में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, कमेंट कीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर कर देंगे। बाकी ज्वाइन होना बहुत ही सिंपल है, लिंक पे क्लिक कीजिएगा। लिंक पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद यहाँ नीचे में आपको एक ज्वाइन का बटन देखा दिखाई देगा। जहाँ भी मैंने ये मार्क किया है इस जगह पे आपको ज्वाइन का बटन दिखाई देगा। जैसे ही आप ज्वाइन के बटन पे क्लिक करेंगे आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाएंगे, बिल्कुल फ्री है। बहुत सिंपल, इतना सिंपल तरीका है। सो I hope आप लोग जरूर ज्वाइन हो जाएंगे। बाकी लिंक पे क्लिक करने के बाद भी आप नहीं ज्वाइन हो पा रहे तो कमेंट कीजिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करेंगे और टेलीग्राम पे ज्वाइन होने में आपका हेल्प करेंगे। I hope आप लोग कमेंट ज़रूर करेंगे। आइए बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। तो कैप्टन के लिए यहाँ पे मुझे सबसे बेस्ट लग रहे हैं सैम करन, क्योंकि बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और हर मैच में सैम करन के वजह से हम लोग क्लीन स्वीप कर रहे हैं। जो लोग भी हमारी टीम से खेल रहे हैं सभी लोग प्रॉफिट में रह रहे हैं, क्योंकि सैम करन हमारे टीम के कैप्टन हर मैच में ही रहते हैं और हर मैच में ही सैम करन अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और सैम करन जब फॉर्म में होते हैं तो फिर कुछ सोचने का ज़रूरत नहीं है, आंख बंद करके इनको कैप्टन बनाइए, क्योंकि ये हर मैच में ही अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं जब फॉर्म में होते हैं तो। और जब फॉर्म में होते हैं, मैंने एक ख़ास चीज़ देखा है, जब ये फॉर्म में होते हैं तो बॉलिंग भी अच्छा करते हैं और बैटिंग भी अच्छा करते हैं, दोनों एक साथ अच्छा करते हैं। मैंने इनको चेन्नई सुपर किंग टीम की तरफ से भी खेलते हुए देखा है। जब फॉर्म में होते थे तो हर मैच में ही मतलब बैटिंग भी अच्छा करते थे, बॉलिंग भी अच्छा करते थे। पंजाब किंग्स टीम की तरफ से भी खेलते हुए देखा है, वहाँ पे भी जब फॉर्म में होते थे तो बैटिंग बॉलिंग दोनों ही बहुत अच्छा करते थे।
सो सैम करन मुझे कैप्टन के लिए सबसे भरोसेमंद प्लेयर लग रहे हैं और बहुत अच्छे फॉर्म में भी चल रहे हैं, हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। सो सैम करन को कैप्टन बना दीजिए। और वाइस कैप्टन मैं आर ग्लीसन को बना रहा हूँ। थोड़ा सा आपको आश्चर्य भी हुआ होगा कि मैं आर ग्लीसन को क्यों वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि देखिए आर ग्लीसन भरोसेमंद प्लेयर है, हर मैच में कम से कम दो विकेट आराम से ये लेंगे और मुझे लग रहा है इस मैच में तीन या चार विकेट भी ले सकते हैं, क्योंकि फास्ट बॉलर को इस मैच में हेल्प मिलने वाला है और आर ग्लीसन एक अच्छे खासे फास्ट बॉलर हैं। सो मुझे लग रहा है इस मैच में तीन या चार विकेट भी इस मैच में आर ग्लीसन ले सकते हैं, क्योंकि ये कंसिस्टेंट बॉलर है, हर मैच विकेट लेने के लिए जाने जाते हैं। सो वाइस कैप्टन के लिए मुझे आर ग्लीसन ही सबसे बेस्ट चॉइस लग रहे हैं और कैप्टन के लिए सैम करन। बाकी इन दोनों के अलावा अगर आप किसी और को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके लिए भी मैं आपको कुछ ऑप्शन बता देता हूँ जिनको आप लोग ट्राई कर सकते हैं अगर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो। तो आप यहाँ से रसेल एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और फास्ट बॉलर को हेल्प मिलेगा, तो मुझे लग रहा है रसेल इस मैच में बॉलिंग करेंगे, अच्छा खासा बॉलिंग करेंगे और विकेट भी लेंगे और प्लस रसेल बैटिंग भी अच्छा ही कर लेते हैं। सो रसेल को आप ट्राई कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। डब्लू जैक बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों बहुत अच्छा करते हैं, सो इनको आप ट्राई कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। टॉम करन बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और पिछले मैच में चार विकेट लेकर आ रहे हैं। मुझे लग रहा है पिछले मैच वाला परफॉर्मेंस ये इस मैच में भी दोहरा सकते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। सो टॉम करन को आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ से लियाम डॉसन, ये भी बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों बहुत अच्छा करते हैं, इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं। सो ये चार प्लेयर इस मैच में मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं और मुझे लग रहा है ये चारों ही इस मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। सो अगर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो इन चारों में से भी किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी मुझे जो सबसे बेस्ट लगा वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, आ, सैम करन और आर ग्लीसन, ये मुझे सबसे बेस्ट चॉइस लग रहे हैं और फिलहाल के लिए यही दोनों हमारे टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे और फिलहाल के लिए यही हमारी फाइनल Dream 11 टीम रहेगी। उम्मीद करता हूँ ये टीम आपको अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो जरूर कर दीजिएगा ताकि वहाँ पे भी आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही साथ आ, वीडियो से अगर आपको हेल्प मिला है तो अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, चाहे व्हाट्सअप ग्रुप हो या फिर फेसबुक ग्रुप हो या फिर इंस्टाग्राम हो या फिर टेलीग्राम हो, जहाँ शेयर करना चाहे वहाँ पे आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं।
और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। जिसका कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा उसके कमेंट को मैं लाइक भी दूंगा, हार्ट भी दूंगा, पिन भी कर दूंगा। इसके अलावा उसके कमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर मैं अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। सो कमेंट आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी आपका कोई सजेशन है तो आप अपना सजेशन भी दे सकते हैं कमेंट करके। आपका सजेशन हमारे लिए हमेशा ही महत्वपूर्ण होता है, इम्पॉर्टेंट होता है। सो अपना सजेशन भी आप दे सकते हैं। बाकी अगर अभी भी इस मैच से रिलेटेड आपके माइंड में कहीं भी कुछ भी एक परसेंट भी अगर कहीं डाउट आ रहा है तो वो भी कमेंट कीजिए, उसका भी रिप्लाई आपको ज़रूर मिल जाएगा। और जाते जाते टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा, भूलिएगा मत, क्योंकि जो चीज़ टेलीग्राम पे मिलेगा वो चीज़ आपको और कहीं नहीं मिलने वाला है। सो टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।